तो फ्रेंड्स, हम लोग एलिफेंटा बीच से हम लोग थक हार के घूम घाम के अपने अपने रिसोर्ट पे आ गए थे। रिसोर्ट पे आके सभी इतना थके हुए थे कि बस हल्का फुल्का डिनर किए और सो गए। फिर क्योंकि अर्ली मॉर्निंग हम लोगों को जाना था, हम लोगों की जट्टी थी, तो हम लोग sunrise देखेंगे काला पत्थर का। और ये सुबह का चार सवा चार बजे का टाइम हो रहा होगा। बाहर आप लोग देख रहे होंगे ये बादल जो रेडिश रेडिश दिख रहा है वो अर्ली मॉर्निंग का ही है। तो फ्रेंड्स, हम लोग अब काला पत्थर पहुंचेंगे, फिर वहाँ का व्यू दिखाएंगे आपको sunrise का। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ काला पत्थर पे आ गए हैं और ये sunrise के लिए ही ज़्यादा फेमस है kala patthar beach, क्योंकि यहाँ पे कोई वाटर राइडिंग या कोई नहाने वाला काम नहीं होता है, बस ये sunrise के लिए ही फेमस है। लोग यहाँ sunrise देखने आते हैं। तो अभी सूर्योदय होने में थोड़ा सा टाइम है, तो हम लोगों ने थोड़ी सी मस्ती कर ली, थोड़ा सा फ़ोटोशूट कर लिया और वीडियो वीडियो बना ली। तो थोड़े से बादल भी थे, पहले तो ऐसा लग रहा था जैसे हम लोग sunrise मिस कर देंगे, हम लोग देख नहीं पाएंगे, लेकिन फिर हम लोगों ने मस्ती सस्ती की और फिर sunrise थोड़ी देर में हो ही गया। तो अब अभी ये sunrise होने वाला है, जस्ट अ सेकंड।
2,000 years later.
तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने sunrise वहाँ का तो देख लिया, लेकिन अब हम लोग आ गए हैं अपनी जट्टी पे। तो फ्रेंड्स, वहाँ का sunrise कुछ बादलों में छुपा हुआ था, तो इसलिए हम लोगों ने कुछ खास मतलब नहीं देख पाए हम लोग, क्योंकि बादल आ गए थे, काले काले बादल भी थे वहाँ पे कुछ थोड़े से, अभी भी देखे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ऊपर। तो फ्रेंड्स, इसीलिए मैं आप लोगों को भी पूरा व्यू वहाँ का दिखा नहीं पाई। तो अब हम लोग अपने जट्टी पे जा रहे हैं। हम लोगों ने यहाँ पे थोड़ा अपना फ़ोटोशूट वगैरह किया और हवा बहुत तेज़ चल रही थी, लेकिन धूप भी इतनी तेज़ थी कि बादलों के बीच से भी सूर्य भगवान दिख ही रहे थे और धूप भी तेज़ थी। तो ठंडी हवा अच्छी लग रही थी जो समंदर से टकरा के आ रही थी। तो फ्रेंड्स, यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है या यहाँ का जो मतलब बीचेस है और यहाँ के जो लोग हैं, मेन चीज़ पॉपुलेशन सबसे कम है यहाँ पे। तो यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरा यहाँ से जाने का मन नहीं कर रहा था, तो बस ये लग रहा था बस यहीं बस जाऊँ, लेकिन महंगाई बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स, तो मेरे ख्याल से तो यहाँ पे रुकना पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, मौज मस्ती करने के लिए तो जगह बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और बीचेस में नहाने का तो अलग ही एक मज़ा है। तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं अपने टर्मिनल पे, मतलब कि हमारी जट्टी आ चुकी है और हम लोग अब जा रहे हैं। वो सामने जट्टी खड़ी है, तो सामने मेरी फैमिली भी चल रही है। तो मैं, मुझे वीडियो शूट करना था तो मैं थोड़ा स्लो ही चल रही थी। और यहाँ का समंदर देखिए, कलर बहुत ही अच्छा लग रहा था, ब्लू लग रहा था और वीडियो में तो पता नहीं कौन सा कलर लग रहा होगा, लेकिन इसमें रियल में देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था। और इनफैक्ट जिस कलर का मैंने बैग ले रखा है, बैग की मैचिंग का था। तो ये देखिए जट्टी है और हम लोग अब चलेंगे जट्टी पे। और ये सामने मेरी फ्रेंड्स जा रही हैं।
तो हम लोग सामने अब एंट्री लेते हैं और ये ये जट्टी हमारी प्राइवेट है और इसके चार्जेस थोड़ा सा ज़्यादा था। और इससे पहले हम लोग जब उधर से आए थे तो सरकारी थी वो और सरकारी फेरी थी और ये मतलब लग्ज़री आप लोग देख ही रहे होंगे। तो ये प्राइवेट है और इसका चार्ज भी थोड़ा सा ज़्यादा है। तो एक्चुअल कितना है मुझे नहीं पता है क्योंकि सब, सभी लोगों का एक साथ पे हुआ था। तो इसका चार्जेस बस थोड़ा सा ज़्यादा है और आप लोग देख सकते होंगे सिटिंग एरिया बहुत ही अच्छी है यहाँ पे। और जो सरकारी था वो तो सरकारी होता है और ये देखिए प्राइवेट में ये सामने एलईडी टीवी लगी हुई है और ये समंदर का व्यू दिखाती हूँ। बहुत ही गहरा और बहुत ही मतलब इनक्रेडिबल लग रहा है देखने में। तो अभी ये मतलब मैं आपको उसका व्यू शीशे में से दिखा रही हूँ, सामने ये मिरर लगा हुआ है। तो ये देखिए, ये सामने एलईडी लगी हुई है और ये सिटिंग एरिया देखिए काफ़ी मतलब अच्छा था। और ये सामने मेरा बेटा बैठा हुआ है और बेटी आ रही है और बगल में हस्बैंड है और बाकी लोग भी फैमिली जो साथ में हमारे थी वो लोग भी हैं। ये देखिए, ये <laughs> ग्रीन बैग लिए बेटा है उनका और काफ़ी अच्छा लग रहा था और एसी वाला रूम भी था। <laughs> सब अपनी अपनी सीटिंग देख रहे हैं, किसको कहाँ बैठना है, किसकी सीट कौन सी है। तो इसमें भी होता है जैसे मतलब ट्रेन में या फ़्लाइट में होती है जिसकी जो जो उस मतलब सीट होती है वहीं पे सबको बैठना होता है। तो सब लोग अपनी अपनी सीट कवर कर रही हैं और अब हम लोग पहुँच गए हैं यहाँ, मतलब हम लोगों का सामान अब हम लोग यहाँ से लेंगे। और portblair टर्मिनल पे हम लोग पहुँच चुके हैं और यहाँ से हम लोग अपने सामान की बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। सामान लेंगे यहाँ से और फिर हम लोग पहुँच गए यहाँ portblair टर्मिनल पे। तो अब यहाँ से हम लोगों को फ़्लाइट पकड़नी है। काफ़ी वीकनेस लग रही थी मेरी बेटी को क्योंकि वोमिटिंग हो रही थी। तो इधर से जाते समय भी हुई उसे और आते समय भी हुई। अनुभव तो <laughs> बहुत ही ख़राब रहा, <laughs> प्राइवेट हो या सरकारी। इसका जो अनुभव था जाने और आने का इस जट्टी से, तो कुछ ख़ास नहीं था, अच्छा नहीं लगा। <laughs> क्योंकि कुछ लोगों को इसमें मतलब उल्टियाँ हो रही थी और उन लोगों का अनुभव अच्छा नहीं रहा। तो ये हमारा portblair का टर्मिनल है, हम लोग portblair पे आ चुके हैं। और अब हम लोग यहाँ से हम लोगों को फ़्लाइट पकड़नी है, लेकिन फ़्लाइट तो अभी फ़्लाइट पकड़ने में भी कुछ घंटे का समय है। तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा एंजॉय करेंगे, कुछ खाएंगे पिएंगे और टाइम पास करेंगे, फिर हम लोग अपनी फ़्लाइट पकड़ेंगे। तो अब चलते हैं हम लोग एयरपोर्ट।
तो फ्रेंड्स हम लोग पहुंच चुके हैं एयरपोर्ट पे और ये सामने फ़्लाइट दूसरी है और ये हम लोग अंदर से व्यू इसका ले रहे थे। तो ये देखिए, ये मेरे बच्चे हैं और मेरे हस्बैंड और बाकी के भी और सभी लोग हैं। तो अभी बारी बारी से सभी लोग आ रहे हैं अपनी सीट देखते हुए। तो रश भी काफ़ी था, मेरे बेटे ने तो अपनी सीट कवर कर ली थी। तो अब हम लोग यहाँ से चलेंगे और हम लोग सीधे पहुँचेंगे अब कोलकाता। तो लेट्स गो। तो फ्रेंड्स हम लोग कोलकाता एयरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं। अब यहाँ से हम लोग लोकल लेंगे और थोड़ी सी हम लोग शॉपिंग वॉपिंग करेंगे। उसके बाद हम लोगों की शाम की चार बजे की ट्रेन है कानपुर के लिए, तो हम लोग कानपुर रवाना होंगे और फिर कानपुर अपने घर पहुंच जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप लोगों को ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखनी है तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।